हेलो फ्रेंद्स आज मैं आपको बताऊंगी रवे हलवे का रेसिपी बैबी से लिए इसके लिए रवे रेक्वाड रौट या लगाय रवा जागरी पावडर हनी है one tablespoon ghee it's optional I use ghee for my baby because it's very healthy and for garnishing I have some almond flakes and a piece of jelly my baby likes it first you have to like this too keep the pan put some ghee keep it on sim you can add some flakes of almond it's optional some babies like it and some baby doesn't my baby likes it you can use sugar but I prefer jaggery powder and honey for the sweetness mix it now just bring it on boil जब ये बॉल होगा थोड़ा सा मिक्स करें और इसे तू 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 त्री मिनट्स के लिए सिम करते हैं जिसा कि आप देख रहे हैं सिम पे ये हो चुका है नाओ आदिंग सम जैगरी पाउडर जैगरी पाउडर गुड़का पाउडर है ये बेबी के लिए हमारे लिए बहुत हेल्टी इस तरीके से आप देख रहे हैं जैगरी का कलर ब्राउण हो गया है रवा अब हम हमारे बाउल में दाल लेंगे जो भी आपका पास होगा इसे मैंने बाउड में दाल लिया है अब मैं इसे गानिश कर दूँगी आवमन के फ्लेक से आवमन भी बेबी के लिए अच्छा होता है बड़ इसे खिलाने के लिए जरब केरफुल रही है आप इस पर में थोड़ा सा हानी दालूंगी हानी का टेस्ट भी बच्छों को बहुत अच्छा लगता है देखे हमारा रवा हल्वा रेडी हो गया है आप खाएं आप भी खाएं बेबी को भी खिलाएं वेरी टेस्टी हाएं बेखाएं यह को बच्छों आप गजा के लिए थाएंगी खाएं भी खाएंगी पाएंस